इतना सन्नाटा क्यों है? ये प्रश्न मेरे दिमाग में इसलिए आया दोस्तों क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जो स्टॉक की आज मैं बात करने वाला हूँ उसका जो बज़ है, उसके बारे में जो चर्चा है वो काफ़ी हद तक अब बंद हो चुकी है। रीज़न जो है काफ़ी पॉजिटिव है क्योंकि इस स्टॉक ने जो एक समय में ये आप कह सकते हैं मीमर का फेवरेट स्टॉक हुआ करता था, अचानक से कह सकते हैं री रेटिंग के कारण पिछले एक साल के अंदर या आप कह सकते हैं और शॉर्ट टर्म 9 से 10 महीने के अंदर स्टॉक ने 50% से भी ज़्यादा का रिटर्न दिया। और अब निवेशक कोई भी नया निवेश इसे करने से पहले डर रहे हैं दोस्तों। और लेकिन ऐसा भी नहीं है कि लोग पैसे निकाल रहे हैं, स्टॉक्स लोग पैसे निकाल भी नहीं रहे हैं। वो निवेशक जो निचले स्तरों पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी में खरीदे हुए हैं, और डिस्क्लोजर के रूप में यही बता दूं कि मैं खुद उन निवेशकों में से एक हूं जो बहुत लंबे समय से स्टॉक को रखा रहा हूं और अभी एक अच्छे खासे मुनाफे में बैठा हूं दोस्तों। और ये स्टॉक के ऊपर मैंने पर्सनली ने कुछ कह सकते हैं काफ़ी हद तक पार्शियल प्रॉफिट भी बुक कर लिया है दोस्तों। लेकिन जो स्टॉक मैंने लॉन्ग टर्म के लिए लिए थे वो स्टॉक जैसे कि तैसे अभी भी मेरे आप कह सकते हैं मेरे डीमैट अकाउंट में रखा हुआ है। तो पहले आप समझिए कि आईटीसी में अब आगे करना क्या है। देखिए, आईटीसी के जो आदित्य पुरी साहब हैं, उनकी स्ट्रैटेजी, उनका विजन, उसको लेकर के कभी भी मेरे दिमाग में एक मिनट की भी डाउट नहीं रही। क्योंकि आप देखिए जो जिस तरह से उन्होंने कंपनी को चलाया है, जिस तरह से कंपनी के जो रेवेन्यू है, आप देखिए एक समय में ये जो स्टॉक आईटीसी का जो रेवेन्यू है वो एक बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ किससे आता था, सिगरेट बिजनेस से आता था। लेकिन आज, आज आप कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली कहीं आपको 45% कहीं 50% दिखेगा कि इनका जो रेवेन्यू है वो नॉन सिगरेट बिजनेस से आता है दोस्तों। और ये बहुत ही बड़ा शिफ्ट है दोस्तों इनके रेवेन्यू स्ट्रक्चर में। तो जो पुराना एक डर था जो सिन स्टॉक को लेकर के लोग निवेश नहीं करते थे, उस चीज़ के ऊपर भी कंपनी काफ़ी हद तक काम कर रही है और अब अपना जो टैग है सिन स्टॉक का उसे धीरे-धीरे हटाने की कोशिश कर रही है कंपनी की। लेकिन आज भी रियलिटी ये है कि इसकी जो कैश का हुआ है, जो आप कह सकते हैं इसका जो सिगरेट बिजनेस है, टोबैको बिजनेस है, वो बहुत ही शानदार तरीके से अभी भी काम कर रहा है। और पिछले पेंडेमिक के बाद से अब इसमें वॉल्यूम्स में भी शानदार बढ़ोतरी हुई है और सरकार की तरफ से जो टैक्स स्टेबिलिटी दी जा, देखी जा रही है, तरफ से दी जा रही है टोबैको कंपनीज को, वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट कर रहा है इनके स्टॉक्स में। और जब मैं ये कहता हूँ सरकार द्वारा टैक्स स्टेबिलिटी दी जा रही है, इसका मतलब ये नहीं सरकार कोई फेवर कर रही है। सरकार दोस्तों इसीलिए दे रही है इन्हें कि ऑलरेडी ये इतने ज़्यादा टैक्स रिजीम में थे कि अब कुछ भी बढ़ाना जो इलीगल टोबैको बिजनेस, जो इलीगल टोबैको बिजनेस है और जो इलीगल सिगरेट है उसके धंधे को फ्लरिश करना होता, और जिसके कारण सरकार को रेवेन्यू में बहुत ज़्यादा बड़ा घाटा होता। प्लस लोग कह लीजिए जो कुछ आप कह सकते हैं इलीगल बिजनेस करते हैं, जो इलीगल सिगरेट चलाते हैं, टोबैको, टोबैको यूज़ करते हैं, उसके कारण और भी चीज़ें खराब होती दोस्तों।
तो इसीलिए टैक्स में जो स्टेबिलिटी रही पिछले एक साल में, कंपनी को उसका बहुत फ़ायदा हुआ। कंपनी ने जिस तरह से अपने एफएमसीजी ब्रांड को, चाहे आप, मैं आपको बता दूँ, इसने क्रीम बिस्किट में जिस तरह ब्रिटानिया को रिप्लेस किया, अपने आप में फिनोमिनल था। कंपनी जिस तरह आटे को लेकर के अपने आटे बिजनेस आशीर्वाद ब्रांड को लेकर के आई और नंबर वन कंपनी बनी इन आपके लीजिए आटे के सेक्टर में, वो भी बहुत ही शानदार है दोस्तों। और आने वाले समय में भी आप मुझे लगता है कि इनका मार्केट शेयर सिर्फ बढ़ेगा। एक और स्ट्रेटजी आईटीसी को लेकर के जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है दोस्तों, वो सिर्फ वैल्यू में ध्यान देते हैं। अभी एक इंटरव्यू में देख रहा था इनके, उन्होंने इनसे पूछा गया कि क्या आप एडिबल ऑयल के बिजनेस में आएंगे, क्योंकि वहां भी बहुत अच्छा स्कोप है। बहुत ही अच्छा जवाब था। उन्होंने कहा कि भाई हम कोई ना कह सकते हैं उसमें कोई इंपैक्ट नहीं डाल पाएंगे, हम कोई वैल्यू ऐड नहीं कर पाएंगे। बल्कि उन्होंने कहा कि जो नया मिल्क प्रोडक्ट है इनके, जो इनके मिल्क बिजनेस है और जो इनके मिल्क बिजनेस में जो सबसे ज़्यादा वैल्यू एडेड जो प्रोडक्ट दिख रहे हैं, जहाँ से उनका रेवेन्यू आ रहा है मिल्क में, आप कह सकते हैं वो क्या क्या है, पनीर, लस्सी, कर्ड, इनमें से काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट आ रहा है। प्लस इनका जो लैक्टोज फ्री जो मिल्क है वो बहुत इनको कह लीजिए इंप्रूव कर रहा है इनके बिजनेस में। और आने वाले समय में ये वो सेक्टर है जहाँ पे आईटीसी अपने आप को काफ़ी बड़ा ब्रांड बनते हुए देखना चाहता है। तो ये भी मुझे लगता है काफ़ी हद तक एक पॉजिटिव चीज़ है दोस्तों। आईटीसी अब डेयरी प्रोडक्ट को लेकर के डेयरी बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है और खास करके जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होते हैं दोस्तों, घी, कर्ड, मिष्टी दोई, जी हाँ मिष्टी दोई भी इनका एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो इसीलिए आईटीसी काफ़ी ज़्यादा हमेशा फोकस रही है वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स को लेकर के। और ये चीज़ मुझे कब दिखी दोस्तों, इनके होटल बिजनेस स्ट्रेटजी में। जब आप देखिए तमाम जगहों से केवल और केवल आप कह सकते हैं होटल बिजनेस बंद हो रहे थे, बड़े-बड़े फाइव स्टार चलने के लिए मुश्किल थी, उस समय इन्होंने बहुत अच्छी स्ट्रेटजी लगा के और जो इनका टोबैको बिजनेस है, जो इनकी रेवेन्यू होती थी उसका यूज करते हुए कैश का होटल अपने बिजनेस को बहुत ही शानदार तरीके से बढ़ाया दोस्तों। और जैसे ही पेंडेमिक के बाद अगर आप, आप इनके होटल के रेवेन्यू देखेंगे उसमें दो तीन गुना बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और देखिए इसीलिए कंपनी ने ये भी कह रहे हैं, कई कयास लगाए जा रहे हैं कि जो आईटीसी होटल है, जो आईटी का, आईटीसी का होटल बिजनेस है, वहां से ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं डेविएट होते आपको दिखाई देंगे, वहां से थोड़े से अपने आप को ये अलग करेंगे, मतलब एंटिटी अलग की जाएगी। एक बहुत छोटा सेक्शन आईटीसी का जिस पे कोई बात नहीं करता है, बल्कि एक नहीं मैं दो कहूंगा, और उसमें से एक मेरा फेवरेट है दोस्तों। आईटीसी जिस तरह से एग्री बिजनेस में आई है दोस्तों, एग्रो बिजनेस में जिस तरह फार्मिंग फार्मर्स के साथ मिलकर के ये काम कर रही है और जिस तरह से इनका एग्री प्रोडक्ट का जो एक्सपोर्ट है वो लगातार बढ़ रहा है, मुझे लग रहा है ये एक साइलेंट विनर निकल के आएगा आने वाले कुछ सालों में दोस्तों। टाइम लगेगा, I know that, लेकिन आईटीसी का एग्री बिजनेस मुझे लगता है बहुत ज़्यादा पोटेंशियल रखता है और आने वाले सालों में ये जो बिजनेस आईटीसी का, ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू अनलॉक करेगा और ये कह लीजिए सिर्फ आईटीसी के लिए नहीं, हमारे यहाँ के फार्मर्स के लिए बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों, ठीक है। इसीलिए मुझे दिख रहा है कि जो इनका एग्री बिजनेस है वो बहुत शानदार है और इसके बारे में चर्चा काफ़ी कम होती है, लोग केवल एफएमसी में जा करके रुक जाते हैं, बल्कि मेरा फोकस अभी दिखता है इनके एग्री बिजनेस में दोस्तों। और नेक्स्ट चीज़ आईटीसी इन्फोटेक, ये भी एक ऐसी क्वालिटी है जिसको लेकर के इसकी जो एंटिटी है ये अलग करने की बातें हो रही थी। और आईटीसी इन्फोटेक भी एक इनका मजबूत खिलाड़ी होगा जो आने वाले समय एक काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट करता हुआ आपको दिखाई देगा। और कंपनी ने कहा है कि हम अपने इन्फोटेक के बिजनेस को लेकर के आप जो कह सकते हैं इनऑर्गेनिक ग्रोथ यानी एक्विजिशन है, उसके दरवाजे भी खुले हुए हैं। और आईटीसी ऐसे कॉन्ग्लोमरेट आप देखेंगे तो बहुत शानदार तरीके से आप एक्यूमुलेशन जा आप कह सकते हैं नए नए ब्रांड्स लॉन्च कर रही है, आप नए बिजनेस लॉन्च कर रही है इनके एफएमसीजी में, और जो इनका टोबैको बिजनेस है वो भी काफ़ी हद तक अच्छा चल रहा है। और आने वाले समय मुझे लगता है कि ये बिजनेस इनका जो तमाम बिजनेस है ये काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ेगा। बात करूँ शेयर प्राइस की दोस्तों, तो देखिए आईटीसी को लेकर के मैं बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए सोचता हूँ और स्टॉक भागा हुआ है, मैंने थोड़ी बहुत पार्शियल बुक भी की है प्रॉफिट, लेकिन मुझे लग रहा है कोई भी गिरावट आईटीसी में सिर्फ और सिर्फ बाइंग की अपॉर्चुनिटी होती है, ठीक है। कोई भी गिरावट सिर्फ बाइंग की अपॉर्चुनिटी होती है। करेंटली 290 से लेकर 310 मुझे लग रहा है स्टॉक के लिए बहुत ह्यूज सपोर्ट है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो दो बीस रुपए का लेवल है ये कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा बड़ा सपोर्ट का काम करेगा। शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ मैं। ऊपरी स्तरों दोस्तों अभी भी ये 320, 300 के लिए 315, 320 को क्रॉस करके रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा फेस कर रहा है, उसे क्रॉस करके ऊपर नहीं जा पा रहा और अब बाजार करवट बदल रहा है और थोड़ा वीक दिख रहा है। ऐसे में स्टॉक का ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, लेकिन ये भी बात के लिए आप कह सकते हैं डिनाई नहीं किया जा सकता, जब बाजार भी नेगेटिव था तब आईटीसी भागा था, तो शायद बाजार को थोड़ी स्टेबिलिटी प्रदान करने के लिए आईटीसी यही एक ऐसा स्टॉक है जो ऊपर जाए दोस्तों। पर्सनली जैसे डिस्क्लोजर में मैंने पहले कहा, मेरी खुद की पर्सनल होल्डिंग है, लॉन्ग टर्म के लिए मैं विजनेट हूँ। अब मैं कोई भी स्टॉक सेल नहीं करने वाला आईटीसी में दोस्तों। जितना मुझे पार्शियल प्रॉफिट बुक करनी थी मैंने कर ली, और लेकिन मैं कोई नया निवेश भी आईटीसी में इन स्तरों में बिल्कुल भी नहीं करूंगा। तो यदि आपको मेरी एक छोटी सी एनालिसिस पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।